तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप लोग स्वस्थ और हेल्दी होंगे, ठीक है। तो ये लाइनमैन यानी आप कोई भी टेक्नीशियन हो, देखिए यदि आप कोई भी टेक्नीशियन हो तो ये वीडियो देखना आपको, आपके लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि ये बेसिक क्वेश्चन हैं, ठीक है। जो भी ये क्वेश्चन आप देखेंगे वो बेसिक क्वेश्चन है, आप कोई भी टेक्नीशियन हो आपको जानना अति आवश्यक है, ठीक है। तो हमने ये लेवल टू है, ठीक है, हमने लेवल वन भी वीडियो बना चुके हैं, आपने नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसे देख लीजिएगा, ठीक है। और जो भी मेरे दोस्त चैनल पर न्यू आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। आप प्रीवियस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है, उसे देख लीजिएगा, ठीक है। तो देर न करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वाला जो क्वेश्चन है, नीचे दिए गए प्रतीक प्रदर्शित करता है, तो इसका जो ऑप्शन है वो फर्स्ट वाला सही है, यानी रिस्क ऑफ फायर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अग्नि अग्निशामक यंत्र विद्युतीय आग के लिए उपयुक्त होता है, तो इसका भी ऑप्शन फर्स्ट वाला है, यानी शुष्क रसायन। नेक्स्ट है, चित्र में दर्शाए गए एक हस्त औजार का पहचान करें, ये कौन सा औजार है, तो इसका जो ऑप्शन फर्स्ट वाला है कॉम्बिनेशन प्लायर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक दबाव को भी कहा जाता है, यानी इलेक्ट्रिक दबाव को कहा कहा जाता है, तो इसका जो ऑप्शन है वो फर्स्ट वाला है, वोल्टेज, ठीक है। नेक्स्ट है, समीकरण जो पर्यावर्ती वोल्टेज को मापता है, तो इसका जो ऑप्शन है वह ए वाला ही सही है, ठीक है, V O sine W T. Next है, फेज वोल्टेज को डैश के बीच मापा जाता है, तो इसका जो ऑप्शन है वो फर्स्ट वाला ही है, फेज और न्यूट्रल के बीच में मापा जाता है वोल्टेज को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओम का नियम निम्न में से किस मापदंड पर निर्भर करता है, तो इसका जो ऑप्शन है वो डी वाला सही है, ठीक है, ऑल ऑफ those, इस सभी पे निर्भर करता है। नेक्स्ट है, सरफेस प्लेट डैश से बनी होती है, तो इसका जो ऑप्शन है वह ए वाला सही है, हाई क्वालिटी कास्ट आयरन, यानी उच्च गुणवत्ता वाला ढाला हुआ लोहा का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी चीज चीजल का प्रकार नहीं है, तो इसका जो ऑप्शन है वह ए वाला सही है, हार्ट चीजल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्क वेल्डिंग में एसी को डीसी आपूर्ति आपूर्ति में कौन सी मशीन बदलती है, तो इसका जो ऑप्शन है वह सी वाला सही है, ठीक है, वेल्डिंग रेक्टिफायर, ठीक है। नेक्स्ट है, आमतौर पर ब्रिजिंग में उपयोग की जाने वाला फ्लक्स है, तो इसका जो ऑप्शन है वह ए वाला सही है, ठीक है, बोरेक्स, बोरेक्स है। पूरे लास्ट तक वीडियो में बने रहेगा दोस्त, आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, A R C blow is more common is, तो इसका जो ऑप्शन है आंसर होगा वो ऑप्शन ए वाला सही है, डीसी वाइंडिंग, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टी नंबर क्वेश्चन है, काटने की क्षमता बढ़ाने के लिए स्टील पर कौन सा ऊष्मा उपचार किया जाता है? तो नेक्स्ट इसका जो ऑप्शन है वह बी वाला सही है, ठीक है, हार्डनिंग, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी सोल्डर तांबा, टीन, चांदी, जस्ता, कैडमियम और फास्फोरस का मिश्रण धातु है? तो इसका जो ऑप्शन है वह ए वाला सही है, ठीक है, हार्ड सोल्डर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोल्डरिंग में सोल्डरिंग के लिए क्या आवश्यक होता है? तो इसका जो ऑप्शन है वह डी वाला सही है, ठीक है, ऑल ऑफ those, ये सभी का प्रयोग होता है। नेक्स्ट है, लग्स तथा थिम्बल को उपयुक्त केबल तथा तार से जोड़ने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा टूल्स का प्रयोग किया जाता है? तो इसका जो ऑप्शन है ए वाला सही है, ठीक है, क्रिपिंग टूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारों के सिरों को आसानी से पहचानने के लिए डैश का प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो ऑप्शन है ये वाला सही है, वायर फेरूल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश का प्रयोग सर्किट या इलेक्ट्रिकल पॉइंट जैसे स्विच को नियंत्रण करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो आंसर है वह ए वाला सही है, ठीक है, कंट्रोलिंग एक्सेसरीज। नेक्स्ट है, किस प्रकार की अर्थिंग को फा, फायर अर्थिंग की भी कहा जाता है? तो इसका जो ऑप्शन है वह बी वाला सही है, रोड अर्थिंग, ठीक है, रॉड अर्थिंग। नेक्स्ट है, ई एल सी बी का पूरा नाम क्या है? अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर, हमको लगता है फर्स्ट वाला सही है, ठीक है, हम्म, फर्स्ट वाला सही है। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए विद्युतीय उस आपूर्ति डैश होनी चाहिए। तो इसका जो ऑप्शन है वह सी वाला सही है, ठीक है, डीसी वोल्टेज। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी लीड एसिड सेल का सक्रिय पदार्थ है? तो इसका जो ऑप्शन है वह डी वाला सही है, ऑल ऑफ those, ठीक है। नेक्स्ट है, जब बैटरी चार्ज की जा रही होती है तो टर्मिनल वोल्टेज के साथ घटता है। तो इसका जो ऑप्शन है वह सी वाला सही है, ठीक है, इंक्रीजिंग टेम्परेचर, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सीलबंद सीलबंद रखरखाव मुक्त बैटरी का लाभ है? तो इसका जो ऑप्शन है वह डी वाला सही है, ऑल ऑफ those, ये सभी है, ठीक है। नेक्स्ट है, एक मीटर एमीटर एक विद्युतीय उपकरण है जिसका उपयोग करंट मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है, एमीटर का, ठीक है, फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, ओम का बराबर होता है, यानी एक मेगा मेगा ओम कितने ओम के बराबर होता है? तो फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है वह सही है, ठीक है, दस लाख ओम बराबर एक मेगा ओम, ठीक है।
एक मेगा ओम बराबर दस हज़ार नहीं दस लाख ओम के बराबर होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the pressure coal coil of an energy meter is, यानी एक एनर्जी मीटर की प्रेशर कॉयल डैश होता है। तो इसका जो ऑप्शन डी वाला सही है, हाई ए हाई प्रेरकीय, हाई प्रेरकीय, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश की खपत का मापन एनर्जी मीटर द्वारा किया जाता है। तो इसका जो ऑप्शन है वह ए वाला सही है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी के द्वारा, ठीक है। इलेक्ट्रिकल एनर्जी की खपत को डैश द्वारा व्यक्त किया जाता है। तो इसका जो ऑप्शन है वह ए वाला ही सही है, किलो वाट घंटे में व्यक्त किया जाता है, यानी यूनिट को, यूनिट को, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में कौन सा राज्य यानी भारतीय विद्युत नियम का पालन नहीं करता है? तो इसका जो ऑप्शन है वह बी वाला है, जम्मू कश्मीर, ठीक है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा वायरिंग की विद्युत विद्युत वायरिंग की एक विधि है? तो इसका जो ऑप्शन है वह डी वाला सही है, ज्वाइंट बॉक्स, ठीक है, डी वाला सही है, ठीक है, ऑल ऑफ those, इसमें सभी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केबल का प्रयोग स्कूल ऑफिस में लोकल एरिया नेटवर्क उपलब्ध कराने के लिए किया जाता है। तो इसका जो ऑप्शन है वह ए वाला सही है, यूटीपी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एमसीबी का प्रकार है? एमसीबी का एक प्रकार है, तो इसका जो ऑप्शन है वह डी वाला सही है, ऑल ऑफ those, ये सभी प्रकार है उसके, ठीक है। Single pole, double pole, triple pole, ये सब इस, कई प्रकार, ये सब उसी के प्रकार हैं। कोई सिंगल पोल का आता है, कोई डबल पोल का आता है, कोई ट्रिपल पोल का भी आता है, ठीक है। सिंगल पोल वाला सिंगल रहेगा, डबल पोल वाला डबल दोनों ज्वाइंट रहता है, फिर ट्रिपल पोल वाला तीनों ज्वाइंट रहता है, उसका जो ट्रिप करने वाला होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी एक सुरक्षा युक्ति है? तो इसका जो ऑप्शन है वह ए वाला सही है, एमसीबी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रतीक फ्यूज की प्रदर्शित करता है? तो इसका कोई ऑप्शन ही नहीं है, ठीक है। <laughs> तो हम लोगों ने थर्टी फाइव क्वेश्चंस को देख लिए हैं, इसके आगे हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो thanks for watching my video, और जो भी मेरे दोस्त प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसे देख लीजिएगा, ठीक है। Thanks for watching my video.